वहीं जौनपुर में अचानक बीएसपी का टिकट बदले जाने से पूर्वांचल की सियासत गर्मा गई है। चर्चा ये निकल पड़ी है कि धनंजय सिंह जो हर हाल में चुनाव लड़ना चाहते थे, उनकी पत्नी श्रीकला धनंजय सिंह को बीएसपी ने टिकट दिया। तो ऐसा क्या हुआ कि बसपा ने रातों रात उनका टिकट काट दिया और वर्तमान सांसद श्याम सिंह यादव को टिकट दे दिया। दरअसल चर्चा धनंजय सिंह के एक अदृश्य दबाव की है। क्या ये दबाव जांच एजेंसियों का है या फिर किसी राजनीतिक दल का? इस पर चर्चा तो खूब हो रही है, लेकिन आधिकारिक तौर पर कोई मुंह खोलने को तैयार नहीं है। देखा जा रहा है कि जब से धनंजय सिंह जेल से बाहर आए हैं, उसके बाद से ही श्रीकला धनंजय की सियासी गतिविधियां कम हो गई। चुनाव प्रचार थमसा गया और अचानक ये चर्चा चल निकली कि बीएसपी अपने उम्मीदवार बदलने जा रही है। देर रात श्याम सिंह यादव के पास मायावती का फोन आया और उन्हें बताया गया कि अब आप जौनपुर से बसपा के प्रत्याशी होंगे। रातों रात बसपा ने अपने टिकट बदल दिया और धनंजय सिंह एक बार फिर खाली हाथ रह गए। तो देखिए, सियासत में कभी भी कुछ भी हो सकता है। ये आज सामने भी आ गया जब जौनपुर में अचानक से धनंजय सिंह की पत्नी का टिकट काट दिया गया। जब जेल से धनंजय सिंह बाहर आए थे तो उनमें एक जोश था। उन्होंने कहा था कि अब पूरी ताकत झोंकी जाएगी, पूरी लड़ाई लड़ी जाएगी और उनकी पत्नी चुनाव जीतेंगी। और अचानक से क्या हुआ जो मायावती ने उनका टिकट काट दिया गया। एक तरफ लोग कह रहे हैं कि किसी पार्टी का दबाव है, एक तरफ कह रहे हैं एजेंसियों का दबाव है। असली मुद्दा इसके पीछे क्या है?
देखिए, कहीं ना कहीं कुछ दबाव तो है,
जी।
और दबाव इसलिए भी आप कह सकते हैं कि श्रीकला जो पहले तेवर दिखा रही थी चुनाव में नामांकन दाखिल करने के बाद, वो तेवर उनके एकदम धीमे पड़ गए।
जी।
कब? जब धनंजय जेल से बाहर आ गए।
हम्म।
और बाहर आने के बाद जो गतिविधियां माना जा रहा था, बड़ा जुझारू काम हो जाएगा, बहुत ही तेजी के साथ काम शुरू हो जाएगा, बड़े फायर किए जाएंगे, फायर का मतलब आवाज़ें निकलेंगी, सब कुछ ये किया जा रहा था।
हम्म।
लेकिन जब अचानक ये सब शांत हो गया तो लोग कसमकस सोचने लगे मामला क्या है कि जो आदमी इतना बोल रहा हो, ये तक कह रहा हो मैं एक एक से बदला लूंगा, आज वो स्थिति ऐसी हो गई।
जी। हम्म।
तो उसमें कहीं ना कहीं अदृश्य, आप देखिए उसमें कारण क्या है, जो बीजेपी के प्रत्याशी वहाँ पर है कृपा शंकर सिंह, वो एक बड़े प्रभावशाली हैं, महाराष्ट्र से आए हैं, जौनपुर के रहने वाले हैं और महाराष्ट्र के वो मंत्री भी रहे हैं कांग्रेस के ज़माने में, और उनका एक अच्छा प्रभाव है और वो इसी उम्मीद से जौनपुर में आए कि उन्हें जीतना है चुनाव।
जी, दबाव है। जी।
तो एक तो कृपा शंकर सिंह लीडर। दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि जब देखिए जब कोई आदमी फंसा होता है ना, इनके ऊपर धनंजय के ऊपर कई मुकदमे हैं, ठीक है, कुछ में वो बरी भी हो गए हैं, कुछ में वो है, तो इनके ऊपर मुकदमे भी हैं जिसके कारण फंसाव भी है।
जी। जी।
ठीक है, आज आप कर रहे हैं, आपको आज जमानत दे दी गई, कल हम आप एक मुकदमे में फिर आपको जेल भेज देंगे, नहीं होगा तो आपके ऊपर कोई ना कोई वो लगा दिया जाएगा, प्रतिबंधात्मक कानून लगा दिया जाएगा।
हम्म।
तो ऐसी भी स्थितियां होती हैं। तो और इस तरीके का आरोप सरकार पर लग भी रहे हैं लगातार।
जी।
तो माना ये जा रहा है कि इन्हीं दो कारणों से ऐसा हुआ और फिर धनंजय और उनकी पत्नी दोनों ने पैर खींच लिए और मायावती को बता दिया कि भाई देखो हम चुनाव लड़ने की स्थिति में नहीं। अब जब मायावती के सामने समस्या आई कि अब एकदम किसको लाया जाए, तो ये श्याम सिंह जो यादव हैं, ये पहले 2019 के चुनाव में ये जीते थे, लेकिन अभी हाल में मायावती ने इनको निलंबित कर दिया था।
जी। जी। हम्म।
इसलिए निलंबित कर दिया गया था कि इनको एक बार योगी आदित्यनाथ के यहाँ देखा गया, एक बार उनको कांग्रेस की न्याय यात्रा में देखा गया, तो ये माना गया कि ये ढुलमुल है, कहीं कांग्रेस में जाने वाले कहीं, तो मायावती तो आप जानते हैं स्वभाव के अनुकूल उन्होंने तुरंत सस्पेंड कर दिया।
जी।
लेकिन जब मौका पड़ा, आप देखिए सस्पेंड है, उसके बाद भी रात को एक बजे टेलीफोन जाता है और ये पूछती है मायावती उनसे कि भाई चुनाव लड़ोगे, तो उन्होंने कहा हाँ लड़ लेंगे।
उसके हम्म।
जबकि आज उन्हें जौनपुर से बाहर जाना था, जैसा उन्होंने अपने एक बयान में कहा श्याम सिंह यादव ने, मुझे आज तो जौनपुर के बाहर जाना था क्योंकि चुनाव तो लड़ना नहीं था, जब वहाँ पर टिकट नहीं है तो क्या करें।
जी।
लेकिन अब वो रुक करके और वो, लेकिन इससे जो वहाँ की सियासत है वो काफ़ी गर्मा गई।
वो गर्मा गई। बिल्कुल, तो कुल मिलाकर के रातों रात टिकट में बदलाव हुआ। जो पहले 2019 में सांसद थे उनको दोबारा से टिकट दिया गया। हालांकि खुद ही बीएसपी ने उनको निलंबित किया था, लेकिन धनंजय सिंह की पत्नी के आनाकानी करने या किसी दबाव के चलते उन्होंने चुनाव मैदान से अपने पैर खींचे, तो मायावती को मजबूरन दोबारा उसी प्रत्याशी को चुनाव में उतारना पड़ा जिनको उन्होंने कई कारणों से पार्टी से निलंबित कर दिया था।